नमस्कार साथियों, मेरा नाम कृष्णा है और आज हम साइंस के रिलेटेड क्वेश्चंस हमारे और आपके प्यारे चैनल Kumar IAS पर करने वाले हैं। नोटबुक और पेन निकाल लीजिए फटाफट से और इन टॉप टेन क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन आपसे कह रहा है the unit of electric current. बहुत ही आसान सवाल है। कह रहा है करंट की यूनिट क्या है? करंट की यूनिट बच्चों होती है एम्पियर। करंट की यूनिट क्या होती है? Ampere. Electric current, electric current का बच्चों सिंबल क्या होता है? आई। किस सिंबल से हम डिनोट करते हैं? आई से डिनोट करते हैं। यूनिट क्या होती है? एम्पियर होती है। सिंबल क्या होता है एम्पियर का? ए होता है। ऐसे आपने कई बार बिजली का सामान कोई खरीदा होगा, इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट खरीदा होगा, उस पर लिखा होगा टेन एम्पियर, टू एम्पियर, फाइव एम्पियर। ये करंट को दर्शाता है कि साथियों ये बताता है कि इस डिवाइस में, इस इक्विपमेंट में इतना करंट आना चाहिए। वोल्ट किसकी होती है सर? तो वोल्ट बच्चे होती है आपके पोटेंशियल डिफरेंस की। किसकी होती है? पोटेंशियल डिफरेंस की, या इसे वोल्टेज भी बोलते हैं। आप देखते हो वोल्ट मीटर लगा होता है आपके घर में, जो समर का पैनल लगा होगा, समर का पैनल होता है, उसमें आपको इस तरीके से दो मीटर मिलते हैं। एक मीटर जो करंट को दर्शा रहा होता है उस पर ए लिखा होता है, अमीटर होता है वो, और जो वोल्टेज को दर्शा रहा होता है जिसपे वी लिखा होता है वो कौन सा होता है? वोल्ट मीटर होता है। कूलाम्स किसकी होती है? कई बार पूछा जाता है कूलाम्स किसकी मात्रक है, कूलाम्स किसकी यूनिट है, तो आपका आंसर हो जाएगा चार्ज की। किसकी है? चार्ज की। इसके बाद ओम किसकी होती है? तो ओम होती है बच्चों इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस की। किसकी होती है बच्चों? इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस की। और जो हमारा क्वेश्चन था इलेक्ट्रिक करंट की क्या होती है बच्चों? एम्पियर होती है। क्या होती है? एम्पियर। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Ohm's law, Ohm's law is represented by which one of the following equation. यहां पर आपको चार इक्वेशन दी हुई हैं। चार इक्वेशन में से आपको बताना है कि ओम्स लॉ को कौन सी इक्वेशन रिप्रेजेंट करती है। तो देखो ओम साहब ने क्या कहा, ओम साहब ने कहा था कि किसी भी करंट कैरिंग कंडक्टर में जो बच्चों पोटेंशियल डिफरेंस होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा करंट के। वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके होगा? करंट के। अब हम सभी को पता है कि इस सिंबल के साथ हम इक्वेशन को सॉल्व नहीं करते, किसी भी न्यूमेरिकल को सॉल्व नहीं करते। इसको हटा के हम इक्वल लगाते हैं, और जब भी आप इक्वल लगाओगे तो उसके साथ साथ एक कांस्टेंट आर जोड़ दिया हमने यहाँ पर और I R, और यही इक्वेशन क्या कहलाती है? ओम इक्वेशन या ओम्स लॉ इक्वेशन। हमसे साथियों पूछ रहा है ओम्स लॉ को किस इक्वेशन से रिप्रेजेंट किया जा रहा है, तो V equals to I R, पहली इक्वेशन से। साथियों समझ में आ गया? चलिए आगे बढ़ते हैं। Next question, the resistance of a conductor is inversely proportional to किससे? जैसे कोई वायर है तो वायर में क्या रेजिस्टेंस होता क्या है बच्चों? रेजिस्टेंस का मतलब होता है प्रतिरोधक।
प्रतिरोधक किसको रोक रहा है ये? रेजिस्टेंस काम करता है करंट को रोकने का। किसको रोकने का काम करता है? करंट को रोकने। करंट के रास्ते में एक बैरियर का काम कर रहा है, एक बैरियर का काम करता है रेजिस्टेंस। जैसे आप देखते हो कि हम अक्सर उस वायर को प्रीफर करते हैं, जैसे कॉपर को हम प्रीफर करते हैं जनरली घरों में, तो कॉपर का रेजिस्टेंस क्या होता है? कम होता है। और सबसे कम किस मेटल का होता है? तो आप कहोगे सर एलुम, सिल्वर का होता है। किसका होता है? सिल्वर का होता है। तो रेजिस्टेंस क्या होता है? करंट का बैरियर है। तो आपसे ये पूछा गया करंट जो रेजिस्टेंस है वो किसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल। इनवर्सली प्रोपोर्शनल का मतलब होता है उल्टा, अर्थात कि अगर आप दूसरी चीज को बढ़ाओ तो रेजिस्टेंस क्या हो जाना चाहिए? कम। तो रेजिस्टेंस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल तो होता है बच्चों लेंथ के, और रेजिस्टेंस इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है एरिया के। रेजिस्टेंस क्या होता है बच्चे? इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है एरिया के। R inversely proportional to area. अगर आप एरिया को बढ़ाओगे तो रेजिस्टेंस कम हो जाएगा। तो अगर मैं इसको इक्वेशन वन मानूं, इसको इक्वेशन टू मानूं, तो यहां से resistance is directly proportional to L by A आता है। और जब आप इसको सॉल्व करते हैं तो resistance R equals to rho L by A आता है। क्लियर है साथियों? समझ में आया साथियों? जहां पर रो क्या होती है? रेजिस्टिविटी। ये रेजिस्टिविटी में मटेरियल को दर्शाती है कि हमने कौन सा मटेरियल यूज किया है, जबकि लेंथ उसके वायर को और एरिया ए उसके एरिया को। आप देखते हो बड़ी बड़ी जो ट्रांसमिशन लाइन होती हैं, जो एक बिजली घर से एक पावर हाउस से दूसरे पावर हाउस जा रही होती हैं, उनके अंदर जो वायर यूज किया जाता है वो काफी ज्यादा मोटा वायर होता है, काफी ज्यादा एरिया क्रॉस सेक्शन एरिया होता है। क्रॉस सेक्शन एरिया क्यों? ताकि रेजिस्टेंस को क्या किया जा सके, कम किया जा सके, ताकि रेजिस्टेंस को कम किया जा सके। तो अगर आप देखेंगे ऑप्शंस में, हमारे जो ऑप्शंस आइए उन पर चर्चा करते हैं। तो हमें क्या क्या गिवन है? ऑप्शन ए आपसे कह रहा है लेंथ ऑफ द कंडक्टर, गलत है, बिल्कुल गलत है। लेंथ के तो वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है सर, इनवर्सली नहीं होता। लेंथ के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल नहीं होता है। तो लेंथ ऑफ द कंडक्टर क्या हो गया? गलत हो गया। दूसरा कह रहा है क्रॉस सेक्शन एरिया, बिल्कुल सही है sir, cross section area of the conductor बिल्कुल सही है। इनवर्सली अगर आप एरिया को बढ़ाओगे तो रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा? कम। इक्वेशन क्या होती है? R equals to rho L upon A, R equals to rho L upon A. यहां पर आर क्या है सर? आर आपका रेजिस्टेंस है, एल क्या है बच्चे? तो एल आपकी लेंथ है, ए क्या है बच्चे? एरिया है, और रो क्या है? रेजिस्टिविटी है। आ गया समझ में? चलिए आगे बढ़ा जाए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये विद्यार्थियों आपका अगला क्वेश्चन है साथियों, क्या कह रहा है? Which of the following material is considered as a good conductor of electricity. बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, कह रहा है इन चारों ऑप्शन में से कौन सा मटेरियल बेस्ट कंडक्टर है, गुड कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का। साथियों हमें पता है कि मेटल्स जो होते हैं, जो धातु होती हैं, वो गुड कंडक्टर होती हैं as compare to non metals, as compare to non metal. Non metal के मुकाबले मेटल जो होते हैं गुड कंडक्टर होते हैं। तो यहां पर रबड़ तो एक नॉन मेटल है, ग्लास भी एक नॉन मेटल है और वुड भी एक नॉन मेटल है, यानी ये तीनों तो बैड कंडक्टर हो गए, ये तीनों तो बैड कंडक्टर हो गए। गुड कंडक्टर क्या होगा सर? कॉपर। कॉपर क्या होता है? गुड कंडक्टर होता है। अब यहां से एक क्वेश्चन और बन सकता है कि कॉपर जो कि एक गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है, इसका सिंबल क्या होता है? तो साथियों इसका सिंबल होता है Cu। क्या होता है सिंबल? Cu होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। In a series circuit the current is, current क्या रहता है? देखिए बहुत बढ़िया क्वेश्चन है साथियों। सीरीज सर्किट क्या होता है? सीरीज सर्किट का अर्थ क्या है? तो साथियों सीरीज सर्किट का अर्थ है कि आपने कोई एक अप्लायंस को जोड़ा जिसका रेजिस्टेंस R1 है, इसी के टर्मिनल के एंड होते ही आपने यहां पर दूसरे रेजिस्टेंस को जोड़ दिया जिसका R2 है, फिर आपने किसको जोड़ा? तीसरे। ये क्या कहलाता है? सीरीज। मतलब जहां पर एक अप्लायंस खत्म हो रहा है, जहां पर एक अप्लायंस खत्म हो रहा है, जहां पर एक अप्लायंस जिसका एंड हो रहा है उसके एंड से दूसरे अप्लायंस का स्टार्टिंग जुड़ा हुआ होता है, तो उसे क्या कहते हैं? सीरीज सर्किट कहते हैं। क्या कहते हैं साथियों? सीरीज सर्किट कहते हैं। तो सीरीज सर्किट में करंट हमेशा क्या रहता है साथियों? सेम रहता है, करंट हमेशा सेम रहता है। तो ऑप्शन बी के साथ चलेंगे हम यहाँ पर, ऑप्शन बी बिल्कुल सटीक आंसर है, ऑप्शन बी। क्या कि करंट जो रहता है सीरीज सर्किट में क्या रहता है? बिल्कुल सेम रहता है। अब यहां से एक प्रश्न भी आ जाता है कि सीरीज सर्किट में अगर आपने रेजिस्टेंस को जोड़ा है, जैसे ये रेजिस्टेंस जुड़े हुए हैं, तो इनका टोटल रेजिस्टेंस क्या होता है? तो टोटल रेजिस्टेंस आर टोटल या आर नेट बराबर होगा साथियों आर वन, मतलब सबका जोड़ देंगे, सबको जोड़ देंगे तो आपका टोटल रेजिस्टेंस आ जाएगा। इस तरीके जितने आपके रजिस्टर हैं, जितना भी आपका डिवाइस है, उन सभी को जोड़ दीजिए, आपका टोटल रेजिस्टेंस आ जाएगा। अच्छा, ये भी पूछा जा सकता है साथियों कि सीरीज सर्किट में पोटेंशियल डिफरेंस कैसा रहता है। पोटेंशियल डिफरेंस मतलब साथियों वोल्टेज कैसा रहता है, तो वोल्टेज डिफर करता है। वोल्टेज हर एक रेजिस्टेंस में, हर एक सर्किट के हर एक अप्लायंसेस में अलग अलग होता है। ओके साथियों, इसके अलावा एक और सर्किट होता है। सर्किट दो तरीके से आप अरेंज कर सकते हो। सर्किट का अरेंजमेंट दो तरीके से पूछा जा सकता है। एक पूछ सकता है साथियों सीरीज में, जो कि अभी हमने पढ़ा है, और एक होता है साथियों पैरेलल में। कौन सा होता है साथियों? पैरेलल में। पैरेलल सीरीज के अंदर साथियों क्या सेम रहता है? करंट, यानी आई, आई से रिप्रेजेंट करते हैं। आई क्या रहता है साथियों? सेम रहता है। जबकि पैरेलल में क्या सेम रहता है? वी सेम, यानी वोल्टेज सेम रहता है, यानी पोटेंशियल डिफरेंस क्या रहता है? सेम रहता है। यहां पर डिफर क्या करता है? तो साथियों सीरीज के अंदर डिफर करता है वोल्टेज, यानी पोटेंशियल डिफरेंस डिफर होता है, अलग अलग होता है। जबकि यहां पर क्या डिफर करता है? करंट डिफर करता है।
करंट डिफर करता है। सीरीज सर्किट का अर्थ क्या है? इस तरीके से ये सिंबल होता है सीरीज का। जबकि पैरेलल में क्या होता है, एक ही वायर से सभी सर्किट जुड़े हुए होंगे। हमारे घर में कौन सा कनेक्शन, इससे एक रिलेटेड एक क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि नॉर्मली हाउस के अंदर, घरों के अंदर किस प्रकार का कनेक्शन किया जाता है, तो आप कहोगे हाउस के अंदर, होम के अंदर, आपके घरों के अंदर कनेक्शन कैसा होता है, तो पैरेलल कनेक्शन होता है साथियों। कौन सा कनेक्शन होता है? पैरेलल कनेक्शन होता है साथियों। आगे समझ। चलिए साथियों अगली अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे ये कह रहा है, the resistivity, the resistivity of a material depends on. Resistivity क्या होती है अभी बताया था, मटेरियल की क्वालिटी बताती है, मटेरियल कैसा है वो चीज बताती है। सिंबल क्या होता है साथियों? रो होता है। इक्वेशन क्या थी रेजिस्टिविटी वाली? R equals to rho L upon A. अभी पिछले क्वेश्चन में हमने ये चीज डिस्कस की थी। तो आपसे ये पूछ रहा है कि रेजिस्टिविटी किस चीज पर निर्भर करती है। देखो फॉर एन एग्जाम्पल, आपके पास कॉपर का वायर है, आपके पास कॉपर का वायर है। अब ये कॉपर का वायर है, ये बात कौन बताता है? ये बताता है इसकी रेजिस्टिविटी। कौन बताता है? रेजिस्टिविटी। अब एक बात बताइए साथियों, अगर आप उस कॉपर के वायर की लेंथ मान लीजिए, पहले वो कॉपर का वायर आपने एक मीटर का लिया था, कितना लिया था? एक मीटर, एक मीटर उस वायर की लेंथ को लिया था। अब साथियों इसी वायर को आपने डबल कर दिया, मान लीजिए अभी इस वायर की लेंथ को कितना कर दिया, डबल कर दिया और दो मीटर का कर दिया, तो क्या यह संभव है कि ये जो कॉपर का वायर था ये अब एल्यूमिनियम या आयरन या किसी और धातु का हो चुका हो, किसी और मेटल का बन चुका हो? क्या ये संभव है? नहीं। मतलब ये तो तय हो गया कि लेंथ पर ये डिपेंड नहीं करता। क्रॉस सेक्शन एरिया का भी सेम चीज है। अगर आपका एरिया पहले मान लीजिए एक मीटर स्क्वायर का था और अब वो घटकर मान लीजिए जीरो दशमलव पांच यानी कि जीरो पॉइंट फाइव मीटर स्क्वायर का एरिया हो गया, तो क्या कॉपर एल्यूमिनियम बन जाएगा? नहीं। मतलब ये वाला ऑप्शन भी गलत हो गया। क्या वोल्टेज पर डिपेंड करता है? आप बताइए, आपके घर में कभी-कभी दो सौ बीस वोल्टेज भी आता है, कभी-कभी डिम होने पर एक सौ अस्सी वोल्टेज भी आता है, कभी-कभी बहुत ज्यादा भी आ जाता है, मान लो ढाई सौ वोल्टेज तक भी आ जाता है। तो वोल्टेज चेंज हो रहा है, पोटेंशियल चेंज हो रहा है, तो क्या इससे आपके घर में जो लाइनिंग कॉपर की बिछी हुई है वो क्या लोहे की या तांबे की हो जाती है? वो सॉरी लोहे की या फिर आ, सिल्वर की हो जाएगी? नहीं होगी जी। यानी कि इससे भी कोई फर्क नहीं पड़ रहा। तो राइट ऑप्शन आपका क्या है? टेम्परेचर। याद रखिएगा साथियों, रेजिस्टिविटी जो है डिपेंड करती है सिर्फ और सिर्फ टेम्परेचर पर, सिर्फ और सिर्फ टेम्परेचर पर। चलिए साथियों आगे बढ़ते हैं इसी के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which instrument is used to measure electric current in a circuit? किसी सर्किट में इलेक्ट्रिक करंट को कौन मेजर करता है? तो राइट आंसर आप बताइए फटाफट से। देखिए आपके घर में समरसीबल लगा होगा, टंकी लगा होगा, पानी की टंकी, तो उसके लिए एक पैनल आता है। तो इस पैनल के अंदर दो बोर्ड होते हैं, एक बोर्ड वोल्टेज को नाप रहा होता है और एक बोर्ड करंट को नाप रहा होता है। आपने अक्सर देखा होगा ये, एक बोर्ड वोल्टेज को नापता है और एक बोर्ड करंट को नापता है। तो जो बोर्ड वोल्टेज को नापता है, मतलब जो 220 की सुई तक चला जाता है, उस पर वी लिखा होगा। क्या लिखा होगा? वी। मतलब वो क्या कहलाता है? वोल्ट मीटर कहलाता है। जो वोल्ट मीटर होता है वो किसको मेजर करता है? वोल्टेज को मेजर करता है साथियों। किसको मेजर करता है साथियों? वोल्टेज को मेजर करता है। जबकि एमीटर किसको मेजर करता है साथियों? इसका राइट आंसर है एमीटर, ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर है। एमीटर किसको मेजर करता है साथियों? करंट को मेजर करता है। एमीटर किसको मेजर करता है? करंट को मेजर करता है। सर गैल्वेनोमीटर क्या करता है? तो गैल्वेनोमीटर एक तरीके से करंट से रिलेटेड ही है, लेकिन ये करंट को मेजर नहीं करता, ये केवल करंट को डिटेक्ट करता है। केवल करंट को क्या करता है? डिटेक्ट। और बहुत ही मिनिमम अमाउंट ऑफ करंट, यूं कहिए बिल्कुल ना के बराबर जहां पर करंट आपको दिख रहा है, मिनिमम अमाउंट ऑफ करंट को मेजर करता है। मिनिमम अमाउंट। सर्किट में जब आपसे नॉर्मली पूछता है क्वेश्चन कि इलेक्ट्रिक करंट सर्किट के अंदर कौन मेजर करता है, तो आपका राइट आंसर होगा एमीटर। लेकिन अगर इन केस आपको एमीटर दिया नहीं है और चार कोई और सा मीटर दे रखा है, तब आप गैल्वेनोमीटर को कर सकते हो, क्योंकि वो मिनिमम अमाउंट ऑफ करंट को मेजर करता है। इसका मतलब क्वेश्चन आपसे कहना चाह रहा है सर्किट के अंदर मिनिमम अमाउंट ऑफ करंट, लेकिन जब आपको साथियों एमीटर दिया जाएगा तो आप टिक किसको करेंगे? एमीटर को टिक करेंगे। अब यहां पर एक बहुत अलग नाम दिया गया है, ओम मीटर। ओम मीटर क्या करता है? जो रेजिस्टेंस होता है, जो प्रतिरोधक होता है, रेजिस्टेंस जो प्रतिरोध है, उसको ये क्या करता है? मेजर करता है कि किस डिवाइस का रेजिस्टेंस कितना ज्यादा है, क्या वैल्यू है उसकी। रेजिस्टेंस की यूनिट क्या होती है साथियों? तो यूनिट ओम होती है, और ओम का सिंबल क्या होता है? ये होता है। रेजिस्टेंस की यूनिट क्या होती है साथियों? रेजिस्टेंस की यूनिट होती है ओम, और इसका सिंबल क्या होता है? ये वाला सिंबल होता है, इस तरीके से। क्लियर है साथियों? रेजिस्टेंस का सिंबल क्या होता है? रेजिस्टेंस का सिंबल आर होता है, रेजिस्टेंस की यूनिट ओम होती है, और ओम की सिंबल क्या होता है? ये होता है। चलिए साथियों आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन अक्सर विद्यार्थी गलत कर देता है क्योंकि वो यहां पर एनर्जी लगा के आ जाता है। Kirchhoff's first law also known as junction rule, जिसे क्या कहा जाता है? Junction law, is based on the conservation of option A energy, option B charge, option C mass, option D momentum. देखिए इससे पहले इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले जानिए किरचॉफ्स के कितने नियम थे। तो किरचॉफ्स के साथियों दो लॉ थे। कितने लॉ दिए थे किरचॉफ्स ने? दो। एक को तो हम जंक्शन लॉ कहते हैं, एक लॉ को जंक्शन लॉ, जिस पर आधारित आपका ये प्रश्न है। एक तो आपका साथियों जंक्शन लॉ होता है और एक साथी होता है लूप लॉ। क्या बोला जाता है उसे? लूप लॉ।
साथियों जंक्शन लॉ क्या होता है? जंक्शन लॉ ये कहता है कि जितना एक पॉइंट है, जो जॉइंट है, जैसे यहाँ पर आप देखते हो बिजली के खंभों पर इस तरीके से जॉइंट लगा रहता है, इस तरीके से होते हैं ना एक जॉइंट, एक ही पॉइंट पर आप बहुत सारे तारों को जोड़ देते हो जिसमें से कुछ तारों से करंट आ रहा होता है, कुछ से करंट जा रहा होता है। तो किरचॉफ्स का जंक्शन लॉ ये कहता है कि जितना करंट, मान लीजिए इसमें I one आया, इसमें करंट आई टू आया, इसके अंदर करंट I three आया, यहां से करंट आई फोर गया है और यहां से करंट आई फाइव गया है। तो किरचॉफ साहब कहते हैं कि इस जंक्शन, इस पी पॉइंट पर जो ये जंक्शन है, इस पर नेट, नेट करंट क्या होगा? जीरो। टोटल करंट कुछ होगा ही नहीं, टोटल करंट कुछ भी होगा ही नहीं। तो नेट करंट इस पॉइंट पर क्या हो जाएगा? जीरो। अर्थात कि जो टोटल इनपुट करंट है, जितना इनपुट आया है, जितना इनपुट आया है एट पी, पी पर जितना इनपुट आया है उतना ही यहां से क्या जाएगा? आउटपुट जाएगा। साथियों क्या जाएगा? आउटपुट जाएगा, आउटपुट एट पी। कहने का मतलब क्या हुआ? I one plus I two plus I three बराबर हो जाएगा आई फोर प्लस आई फाइव से। तो साथियों इस प्रश्न का आंसर, अब देखो करंट होता क्या है, तो करंट होता है चार्ज पर यूनिट टाइम। अब साथियों बताइए इस पॉइंट पी पर नेट करंट क्या है? जीरो है। इसका मतलब ये हुआ टाइम तो जीरो नहीं हो सकता, ये तो कभी भी जीरो नहीं हो सकता। जीरो क्या हो सकता है? ये। तो एक तरीके से यहां पर कंजर्वेशन किसका होगा? चार्ज का होगा। किसका कंजर्वेशन होगा? चार्ज का होगा। एनर्जी का कंजर्वेशन नहीं लगाना, याद रखना किरचॉफ्स लूप में कई बार बच्चे एनर्जी को लगा देते हैं, एनर्जी गलत आंसर है। राइट आंसर क्या होता है? चार्ज। क्या मास का होगा? नहीं। मोमेंटम, सर ये मोमेंटम क्या होता है? मोमेंटम होता है, मोमेंटम का सिंबल होता है पी बराबर होता है मास इनटू में वेलोसिटी। मतलब ये कि कोई वस्तु है, कोई ए ऑब्जेक्ट है जिसका मास क्या है एम, और वो जितनी वेलोसिटी से चल रही है वही वेलोसिटी क्या है, इन दोनों का प्रोडक्ट ही क्या कहलाता है? मोमेंटम। मोमेंटम को किससे रिप्रेजेंट करते हैं? पी से। होता क्या है? मास इनटू वेलोसिटी। यूनिट क्या होती है? Kilogram, kilogram metre per second, kilogram metre per second. Clear हो गया साथियों? चलिए आगे बढ़ते हैं। The power dissipated in a resistor is given by, कि कोई रजिस्टर है, रजिस्टर का काम क्या होता है? करंट को रोकना। रजिस्टर का काम क्या होता है बच्चों? करंट को रोकना। क्या साथियों काम होता है? करंट को रोकना। मान लीजिए इसमें से करंट क्या जा रहा है? I current जा रहा है, तो कहीं ना कहीं ये डिवाइस हीट होने लगेगा। जैसे कि आप देखते हो आपके घर में जो पंखा, ट्यूबलाइट, कूलर, जितने भी इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस हैं वो कुछ टाइम बाद हीट करना स्टार्ट हो जाते हैं, गर्म होने लगते हैं। क्यों? क्योंकि जब उनमें से करंट निकल रहा है तो रेजिस्टेंस उसको रोकने की कोशिश कर रहा है। अब इसको ऐसे समझिए कि मान लीजिए ये रेजिस्टेंस है, ये हाथ मेरा रजिस्टर है और ये हाथ मेरा करंट को दर्शा रहा है। तो जब इससे बार बार करंट निकलेगा तो हीट क्रिएट होगा कि नहीं?
हीट क्रिएट होगा कि नहीं? उसी तरीके से बार बार करंट जब इस रजिस्टर से होते हुए निकलता है तो रजिस्टर क्या होने लगता है? हीट करने लगता है, और हीट करने को ही पावर डिसिपेटेड बोलते हैं। तो पावर डिसिपेटेड, पावर क्या होगी? तो देखो साथियों, पावर का जनरल फॉर्मूला इलेक्ट्रिक पावर को होता है वोल्टेज इनटू में करंट। क्या होता है साथियों? वोल्टेज इनटू करंट। इसका मतलब ये ऑप्शन ए सही होना चाहिए। लेकिन जब भी ऐसा क्वेश्चन आए, हमेशा क्वेश्चन में केवल क्वेश्चन को ही ध्यान से नहीं पढ़ना चाहिए, उसके गिवन ऑप्शंस को भी ध्यान से पढ़ना चाहिए। कई बार ऐसा होता है, हम जैसे ऑप्शन ही लगा के आगे सर हमें दिख गया, लेकिन ये दोनों ऑप्शन भी तो इसके हो सकते हैं। कैसे? तो देखो सर, ओम साहब ने क्या कहा था? V इक्वल्स टू क्या होता है सर? आई आर होता है। V इक्वल्स टू क्या होता है? I R. इसको यहां रखिए, इसको V की जगह रखेंगे तो P बराबर हो जाएगा आई आर इंटू में I इंटू में I। तो पावर बराबर क्या हो जाएगा sir? I square R, I square R. ये तो ये ऑप्शन हो गया, दो हो गए, दो सही हो नहीं सकते, तो आप समझ लीजिए डी ऑप्शन करेक्ट है। लेकिन सर ये वाला कैसे बना ये भी बताइए। तो देखो यहां से मैं करंट की वैल्यू निकाल दूं, ओम साहब की इक्वेशन से, ओम इक्वेशन से निकाल सकते हैं, V upon R, V upon R हो जाएगा साथियों। इस V अपॉन आर को I की जगह रख देंगे तो यहाँ पर पावर का एक फॉर्मूला और बन जाएगा, पावर इक्वल्स टू V into में V अपॉन आर। तो साथियों ये हो जाएगा V स्क्वायर बाय आर। क्या हो जाएगा साथियों? V स्क्वायर बाय आर। तो ऑप्शन सी भी आपका करेक्ट है। अब यहाँ पे दो तीन चीजें और जान लीजिए कि पावर जो होता है, पावर की यूनिट क्या होती है, पावर के साथ यूनिट क्या होती है, पावर को मेजर किसमें करा जाता है? तो पावर को मेजर किया जाता है वॉट में। किसमें मेजर किया जाता है? वॉट में। क्या ये पावर फंडामेंटल क्वांटिटी है? तो आंसर होगा नहीं। पावर कैसी क्वांटिटी है? डेराइव्ड क्वांटिटी है। कैसी क्वांटिटी है साथियों? Derived quantity. डेराइव्ड क्वांटिटी हम उन क्वांटिटी को बोलते हैं जो फंडामेंटल क्वांटिटी का यूज करके बनी होती हैं। फंडामेंटल क्वांटिटी कितनी है साथियों? कई बार क्वेश्चन ये जाता था, आ जाता है कि how many fundamental quantities are there, कितनी फंडामेंटल क्वांटिटीज हैं? तो आपका आंसर क्या होगा सर? सेवन। कितनी है? सेवन। कौन कौन सी हैं? तो पता होना चाहिए आपको लेंथ, पता होना चाहिए क्या? लेंथ, लेंथ के अलावा मास, उसके बाद टाइम, टेम्परेचर, इसके अलावा साथियों करंट, कौन सा करंट? इलेक्ट्रिक करंट, जिसका आप अभी क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। इसके बाद होता है सर ल्यूमिनस इंटेंसिटी, क्या होता है साथियों? ल्यूमिनस इंटेंसिटी। और लास्ट में आता है amount of substance, amount of substance. एक दो तीन चार पांच छह सात, तो ये सात क्या होती हैं? फंडामेंटल क्वांटिटी। चलिए साथियों आगे बढ़ते हैं।
ये वाला क्वेश्चन करिए। The internal resistance of a cell decrease, ध्यान दीजिए डिक्रीज, सेल का रेजिस्टेंस, इंटरनल रेजिस्टेंस कब डिक्रीज करेगा? जब टेम्परेचर डिक्रीज करेगा, जब size, size of the cell decrease करेगा, जब कंसंट्रेशन इंक्रीज करेगी, या करंट ड्रॉन इंक्रीज करेगा। देखो रेजिस्टेंस का करंट से कोई लेना देना नहीं है, डायरेक्टली कोई लेना देना नहीं है। रेजिस्टेंस मटेरियल की प्रॉपर्टी है तो वो करंट पर तो डिपेंड नहीं करेगा। क्या इलेक्ट्रोलाइट, अब बचे आपके पास तीन ऑप्शन, ए, बी और सी। अगर साथियों एक बात बताइए, टेम्परेचर कम होगा तो रेजिस्टेंस बढ़ेगा कि घटेगा? आप एक बात बताइए, आपका फोन है, आपका फोन है, आप फोन चला रहे हैं, आप काफी देर तक चलाते गए चलाते गए, क्या होगा? टेम्परेचर बढ़ेगा। टेम्परेचर बढ़ेगा तो बैटरी भी कहीं ना कहीं हीट हो रही होगी। अब बैटरी हीट हो रही होगी तो क्या उस वो उतनी पावर जनरेट कर पाएगी, जल्दी खत्म होगी कि नहीं होगी? बिल्कुल सर होगी। तो जैसे जैसे टेम्परेचर इंक्रीज करता है वैसे वैसे रेजिस्टेंस भी क्या करता है साथियों, इंक्रीज करता है। जैसे जैसे टेम्परेचर इंक्रीज करता है वैसे वैसे रेजिस्टेंस भी इंक्रीज करता है। क्यों करता है? तो साथियों मैंने आपको एक चीज पढ़ाई थी अभी, ओम्स लॉ। तो ओम्स लॉ से एक इक्वेशन आती है, R equals to rho L by A. ये रो क्या था? रेजिस्टिविटी। ये रो क्या है साथियों? रेजिस्टिविटी। और रेजिस्टिविटी जो होती है मटेरियल की प्रॉपर्टी होती है सर, लेकिन ये टेम्परेचर पर भी निर्भर करती है। किस पर निर्भर करती है? टेम्परेचर पर। अगर टेम्परेचर बढ़ता है तो रेजिस्टिविटी बढ़ती है, टेम्परेचर घटता है तो रेजिस्टिविटी भी घटती है। और साथियों अगर रेजिस्टिविटी बढ़ेगी तो रेजिस्टेंस भी बढ़ेगा, रेजिस्टिविटी घटे, घटेगी तो रेजिस्टेंस भी घटेगा। अब रेजिस्टिविटी कब बढ़ती है? जब टेम्परेचर बढ़ता है। तो रेजिस्टिविटी कब घटेगी? जब टेम्परेचर कम होगा। तो आपसे कह रहा है सेल का इंटरनल रेजिस्टेंस कब घटता है? जब साथियों टेम्परेचर डिक्रीज होगा। जब साथियों क्या डिक्रीज होगा? टेम्परेचर। साइज से नहीं लेना देना, इलेक्ट्रोलाइट कंसंट्रेशन से नहीं लेना देना, किससे लेना देना है? टेम्परेचर से। ओके साथियों क्लियर हो गया। चलिए यहां तक ये दस क्वेश्चन थे। डेली दस का दम, दस का दम। अगर आप डेली दस का दम, दस का दम मैं इसलिए, इसलिए इसको कह रहा हूं क्योंकि डेली मैं आपको दस क्वेश्चन साइंस के कराऊंगा। अगर डेली ये दस क्वेश्चन भी आप साइंस के सॉल्व करते हैं तो तीस तारीख को जो आपका बीपीएससी का पेपर है साथियों, इसमें से आपके साइंस के क्वेश्चन गलत नहीं जाएंगे अगर आप ईमानदारी से इसको रिवाइज करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे। क्योंकि मैं यहाँ पर जो क्वेश्चन ला रहा हूं वो सारे के सारे प्रीलिम्स ओरिएंटेड हैं, बिल्कुल बेसिक स्ट्रक्चर्स हैं। और ये केवल बीपीएससी के लिए नहीं साथियों, बल्कि अगर आप किसी जैसे, आ, SSC जीडी का एक एग्जाम होता है उसमें भी कई बार साइंस के ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं, या कोई भी competitive exams है तो उसमें ये क्वेश्चंस जरूर आते हैं। तो साथियों ये दस का दम सॉल्व कीजिए, और ये जो क्वेश्चन आपके गलत गए हैं वीडियो को रिवर्स बैक में जाइए, उस क्वेश्चन को देखिए गलत क्यों गया है, उसको सीखिए, समझिए और देखिए दोबारा से कहीं दोबारा गलत ना जाए। अभी गलत चला जाएगा उसको सुधार लोगे वो सही रहेगा as compare to the exam time.
आज के लिए साथियों इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।